तो दोस्तो बॉलिवट सुबश्टार बॉलिवट के खिलाडी अक्षे कुमार की मुच अवेड़ेड फिल्म गोर्खा जिसका फैंस बड़ी बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं बारते सेना की गोर्खा रेजिमेंट पांचवी गोर्खा राइफल्स के एक महान अधिकारी मेजर जन्रल यान कार्डोजों के जीवन पर आधारी इस बायोपिक में अक्षे कुमार लीड रोल प्ले करेंगे फिल्म का निर्देशन आनन्द यल्राई करेंगे अतरंगी रे और अक्षा बंदन के बाद अक्षे कुमार आनन्द यल्राई की कलर यलो प्रोड़क्शन और केफ आप गुड फिल्म्स ये मूवी बना रही इस फिल्म का निर्देशन रास्ट्रिय पुरसकार विजेता संजे पुरन सिंग चवान करेंगे हमेशा देश भक्ती पर बनी फिल्मों को पसंद किया जाता है निर्मताओ को इस बलिदान और वीरता की कहानी को परदे पर लाने पर गर्व महसूस होता है और देश वासी भी इन फिल्मों को देख कर हमारे जीवनों पर काफी फक्र महसूस करते है अक्षे कुमारून महान युद्ध नायक की भूमी का निभाएंगे के बाद रिपोर्ट में सूतरों के हवाले से बताया गया है कि फिल्म की कहानी की प्रामानिकता पर सवाल उठाने के बाद अक्षे कुमार ने इस प्रोजेक्ट से हाथ पीछे खीच लिए दरासल मेजर कालडोजों के साथ युद्ध में शामिल रहे कुछ यूनिट मेंबर्स ने उनकी घटनाओ के कुछ संस्मरन पर सवाल उठाये है बता दे कि अक्षे कुमार सेना का बहुत सम्मान करते है कई बार वह सारवजनिक रूप से जशस्त्र बलो के प्रतिस अपना सम्मान जाहिर कर चुके है यही वजह है कि अक्षे कुमार ऐसे किसी भी प्रोजेक्ट का हिस्ता नहीं बनना चाहते जिसमें किसी भी प्रकार का संशे हो बताया जाता है कि 1971 के युद्ध के दोरा जेनरल यान कार्डोज का एक पैर लेंड़ बाइन पर पढ़ गया था जिसके बाद उन्होंने अपना पैर काट दिया था वही आभी यह कहना मुश्किल है कि गोर का अफलिम आएगी या नहीं क्योंकि मेकर्स ने अभी तक ऑफिशले इस पर कुछ भी नहीं कहा है वैसे आपको क्या लगता है कि एफलिम आनी चाहिए या नहीं कमेंट करके जरूर बताना बाकि अगर आप भी अक्षे कुमार के डाय हाट फ्यान है तो इसी अक्षे कुमार की मुवी से रिलेटेड हर एक अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें